हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है ERF Physics Classes में। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं long question का, जो जैसे कि आप जानते हैं कि मंथली एग्जाम हो रहा है 11th class का, और इस मंथली एग्जाम के जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं उन सभी का सोल्यूशन आपको वीडियो में मिल रहा है, चाहे ऑब्जेक्टिव हो, चाहे short question हो, चाहे वो long question हो। तो इसके पहले आप लोग दो वीडियो जरूर देखे होंगे, ऑब्जेक्टिव का और short question का। आज हम लोग इस वीडियो में long question की बात करेंगे, कौन कौन सा long question किस तरह से हम लोग बनाते हैं। तो चलिए हम लोग सबसे पहला क्वेश्चन की बात करते हैं कि किसी भौतिक राशि के मापन के लिए विभिन्न पद्धतियों को वर्णन करें। तो देखिए टोटल चार पद्धतियां होता है। सबसे पहला जो पद्धति होता है, हम भौतिक राशि को मापने के लिए विभिन्न पद्धतियों का हम निम्नलिखित लिखेंगे। निम्नलिखित चार पद्धतियां होती है। सबसे फर्स्ट हम लोग पद्धति की बात करते हैं एफपीएस पद्धति। एफपीएस पद्धति की बात करते हैं, ध्यान से समझिएगा। एफपीएस सिस्टम क्या होता है। एफपीएस सिस्टम, एफपीएस सिस्टम जो होता है बाबू, हम लोग इस सिस्टम में, इस पद्धति में हम लोग क्या करते हैं, इस पद्धति में लंबाई को, लंबाई को हम लोग फुट में, फुट में और द्रव्यमान को, द्रव्यमान को पाउंड में और समय को, समय को सेकेंड में मापते हैं। याद रखिएगा, एफपीएस सिस्टम जो होता है वो लंबाई को हम लोग फुट में और द्रव्यमान को पाउंड में और समय को हम लोग सेकेंड में मापते हैं। इसको हम लोग एफपीएस सिस्टम कहते हैं। और एफपीएस सिस्टम जो होता है वो ब्रिटिश पद्धति के नाम से भी जाना जाता है। क्यों? क्योंकि ये ज़्यादातर हम लोग ब्रिटेन में या फ्रांसीसी पद्धति के भी नाम से जाना जाता है। फ्रांस में हम लोग ज़्यादातर इसको यूज करते हैं। दूसरा जो होता है वो सीजीएस सिस्टम होता है। सीजीएस सिस्टम वो आप लिख सकते हैं कि ये जो है ब्रिटिश पद्धति के नाम से, फ्रांसीसी पद्धति के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा जो होता है वो सीजीएस सिस्टम होता है। सीजीएस सिस्टम हम इस पद्धति में क्या करते हैं बाबू, इस पद्धति में लंबाई को, लंबाई को सेंटीमीटर, सेंटीमीटर, द्रव्यमान को, द्रव्यमान को ग्राम तथा समय को, समय को सेकेंड में, सेकेंड में मापते हैं। समय को सेकेंड में मापते हैं।
तो याद रखिएगा सीजीएस सिस्टम में लंबाई को हम लोग सेंटीमीटर में, द्रव्यमान को हम लोग ग्राम में और समय को सेकंड में मापते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं सीजीएस सिस्टम। तीसरा जो होता है वो एम के एस सिस्टम होता है, M K S system. M K S का मतलब होता है किलोग्राम सेकेंड, सीजीएस का मतलब होता है सेंटीग्राम सेकेंड, एफपीएस का मतलब होता है फुट पाउंड सेकेंड। ये आपको याद होना चाहिए। ये शॉर्टकट में हम लोग एम के एस कहते हैं, M K system, M K system. इस पद्धति में बाबू हम लोग क्या करते हैं, इस पद्धति में लंबाई को, लंबाई को मीटर, द्रव्यमान को, द्रव्यमान को किलोग्राम तथा समय को, समय को सेकंड में मापते हैं। इसी को बोलते हैं एमके सिस्टम को बोलते हैं कि मीटर किलोग्राम सेकेंड। इसको क्या बोलते हैं? Metre kilogram second. और ये ज़्यादातर हमारे इंडिया में ये यूज होता है, ये भी सीजीएस सिस्टम में यूज होता है। तो इन तीनों सिस्टम के अलावा चौथा सिस्टम इसलिए आया क्योंकि ये अलग-अलग देशों में अलग-अलग तरीके से प्रयोग हो रहा था। तो एक ऐसा सिस्टम बनाया गया जो पूरे वर्ल्ड में लागू हो, उसी को बोलते हैं एसआई सिस्टम, यानी कि सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल, अंतर्राष्ट्रीय पद्धति। चौथा जो है बाबू अंतर्राष्ट्रीय पद्धति है। हम अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में हम लोग क्या करते हैं, चौथा जो होता है वो एसआई पद्धति होता है। क्या होता है? एसआई पद्धति होता है। एसआई पद्धति में टोटल जो होता है वो सात भौतिक राशियां होती हैं जिसे हम लोग मापते हैं, और दो पूरक राशियां होती हैं, यानी कि दो पूरक मात्रक होते हैं। इसको हम लोग एसआई पद्धति में लिख सकते हैं। ध्यान से समझिएगा, एसआई पद्धति में हम लोग लंबाई को, लंबाई को मीटर में मापते हैं, SI system, in SI system लंबाई को मीटर में बाबू, द्रव्यमान को, द्रव्यमान को हम लोग किलोग्राम में, समय को सेकंड में, ताप को केल्विन में, विद्युत धारा को एम्पियर में, ज्योति तीव्रता को कैंडेला में और पदार्थ की मात्रा को मात्रा को हम लोग मोल में मापते हैं। इसके साथ दो पूरक राशियां होती हैं, दो पूरक राशियां होती हैं, जो होता है एक समतल, समतल कोण जिसको हम रेडियन में मापते हैं, दूसरा होता है घन कोण जिसे हम लोग स्टेरेडियन में मापते हैं, स्टेरेडियन में मापते हैं। याद रखिएगा। तो ये एसआई सिस्टम है। ये जब तीनों सिस्टम फेल होने लगा पूरे वर्ल्ड में लागू करने का, तो ये चौथा सिस्टम आया जिसे हम एसआई सिस्टम बोलते हैं, अंतर्राष्ट्रीय पद्धति बोलते हैं, सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल बोलते हैं। इसमें टोटल जो होता है मूल सात राशि होती है और दो पूरक राशि होती है। जो मूल सात राशि होती है वो द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता और पदार्थ की मात्रा होता है। और इनका जो मात्रक होता है metre, kilogram, second, kelvin, ampere, candela और मोल होता है। और जो दो पूरक राशियां होती है वो समतल कोण और घन कोण होता है और इनका जो मात्रक होता है वो रेडियन और स्टेरेडियन होता है। उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चन आपको बढ़िया से समझ में आ गया होगा। भौतिक राशियों को मापने के लिए विभिन्न पद्धति हो गया। अब हम लोग बात करते हैं सरल लोलक के लिए आवर्तकाल t बराबर two pi under root L by G को विमीय विधि से प्राप्त करना है। इसको हमको विमीय विधि से प्राप्त करना है। तो देखिए इस तरह का क्वेश्चन आपको ध्यान से समझना है कि जो चीज़ दिया है वो क्या चीज़ पे डिपेंड कर रहा है। टी जो है बाबू लेंथ पर डिपेंड कर रहा है, टी जो है वो स्मॉल जी पे डिपेंड कर रहा है। तो हम सोल्यूशन में क्या करते हैं, गिवन लिख लेते हैं, यानी कि T is directly proportional to L and T is directly proportional to हम कर लेते हैं जी। अब यहाँ पर आप ये मत देखिए कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, हमें कुछ नहीं करना है, हमें ये देखना है कि टी जो है, टाइम जो है वो किन किन पद्धतियों, किन किन चीज़ों पे डिपेंड कर रहा है। एक लंबाई पर डिपेंड कर रहा है और दूसरा है वो स्मॉल जी पर डिपेंड कर रहा है। तो हम लोग बाबू क्या कर लेते हैं, इसको इस तरह से लिख लेते हैं, टी समानुपाती L into G, L into G. और माना यहाँ पे कर लेते हैं let, let power of, power of L and G are small a and small b. So हम लिख सकते हैं बाबू T is directly proportional to L to power A and G to power B, इसको इक्वेशन वन कर लेते हैं। ध्यान से समझ लीजिएगा, लेट कर लेते हैं कि जो पावर है L का वो हमारा स्मॉल a है एंड G का जो पावर है वो स्मॉल b है। अब बोथ साइड क्या करते हैं, कंपेरिजन टू, हम बोथ साइड क्या कर लेते हैं बाबू, बोथ साइड टेकिंग डायमेंशन, हम दोनों तरफ क्या कर लेते हैं, डायमेंशन ले लेते हैं। T का डायमेंशन T ही होता है जैसे कि आप लोग जानते हैं, तो इसको हम ऐसे लिखते हैं, M का पावर जीरो, L का पावर जीरो और T लिख लेते हैं। और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हम हटा देते हैं, तो एक नियतांक आ जाता है वो K आ जाता है। क्या आ जाता है, K आ जाता है। और K जो होता है नियतांक है और नियतांक का कोई बीमा नहीं होता है, इसलिए उसको छोड़ देते हैं। L का हम लिख सकते हैं बाबू, L का पावर A कर लेते हैं। और G का हम बीमा हम जानते हैं, G जो होता है गुरुत्वीय त्वरण होता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है, एल टी का पावर माइनस टू होता है और ये पावर हम B कर लेते हैं। हम K को छोड़ देते हैं, L का पावर A है, L का पावर B है, तो बाबू इनटू में है, बेस बराबर होते हैं तो पावर को जोड़ दिया जाता है, L का पावर A और प्लस B कर लेते हैं और इनटू ये T का पावर हो जाएगा माइनस टू बी हो जाएगा। तो इस तरह से हम L का पावर और B का पावर लिख देते हैं। दोनों तरफ बोथ साइड क्या करते हैं, comparison the power, both side comparing the power, दोनों तरफ पावर को कंपैरिजन करते हैं। तो देखिए यहाँ पर L जो है, यहाँ पर L का पावर A प्लस बी है, L का पावर क्या है, जीरो है, तो हम A plus B is equal to कर लेते हैं जीरो। और यहाँ पर देखिए T का पावर माइनस टू बी है, minus two B is equal to T का पावर यहाँ पर वन है तो वन कर लेते हैं। So B is equal to हो जाएगा बाबू क्या, माइनस वन बाई टू। अगर B का वैल्यू अगर माइनस वन बाई टू हो जाएगा तो यहाँ पर लिखते हैं बाबू A और minus one by two is equal to ये जीरो हो जाएगा। So A is equal to हो जाएगा वन बाई टू। तो आप देख सकते हैं B का मान निकल गया और A का मान निकल गया। यहाँ पर लिखते हैं from equation first, from equation first की बात करते हैं, T is directly proportional to L का पावर हमारा बाबू वन है, L का पावर वन बाई टू है और G का पावर माइनस वन बाई टू है, माइनस वन बाई टू है। तो जब भी, भी पावर माइनस में होता है वो बाई में हो जाता है और अंडर रूट में जो होता है मीन्स वन बाई टू जो होता है वो अंडर रूट में हो जाता है। तो T हम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लिख सकते हैं बाबू अंडर रूट, ये चूंकि दोनों का पावर वन बाई टू है इसलिए अंडर रूट में हो जाएगा एल, और चूंकि ये पावर माइनस में है इसलिए बटा में जी चल जाएगा। और t is equal to समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो एक नियतांक आता है वो टू पाई, टू पाई हम लिख सकते हैं two pi under root L by G. तो इस तरह से ये हमारा प्रूफ हो गया विमीय समीकरण से कि किस तरह से हम ये रिलेशन कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको बढ़िया से समझ में आ गया होगा। इसको आप लोग अपने से प्रैक्टिस जरूर करिएगा, घर पे बनाइएगा जरूर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, समीकरण एस बराबर U T plus half A T square की सत्यता की जांच करनी है, और वो भी किससे, तो विमीय विधि से। देखिए सॉल्यूशन में हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले गिवन कर लेते हैं। सॉल्यूशन में बाबू हम लोग गिवन कर लेते हैं, जो चीज दिया रहता है उसको नोट कर लेते हैं। देखिए एस बराबर दिया है U T plus half A T square, S is equal to दिया है U T plus half A T square. हमें ये देखना है कि दोनों तरफ की बीमाएं जो होती हैं वो बराबर है कि नहीं, हमें ये जांच करना है समीकरण विमीय समीकरण से जाए। तो बाबू एल एच एस की बात करते हैं, सबसे पहले एल एच एस की बात करते हैं। एस दिया है तो एस का जो बीमा होता है वो क्या होता है, एल होता है, क्योंकि ये विस्थापन का समीकरण कहलाता है या दूरी का समीकरण कहलाता है। ये किसका है समीकरण, तो दूरी या विस्थापन का समीकरण। तो एस जो है विस्थापन कहिए दूरी कहिए उसका बीमा एल हो गया। अब इसको अगर हमको सॉल्यूशन करेंगे तो सॉल्यूशन करने के बाद भी एल आना चाहिए। अगर एल आ जाएगा तो समझेंगे कि हमारा जो समीकरण है वो सही है। हम आर एच एस की बात करते हैं। आर एच एस देखिए, आर एच एस हमारा U T plus half A T square है। बाबू यू का विमीय सूत्र जो होता है, यू मतलब होता है प्रारंभिक वेग यानी कि इनिशियल वेलोसिटी। इनिशियल वेलोसिटी का होता है एल टी का पावर माइनस वन, और बाबू टी का हम बीमा लिख लेते हैं डायमेंशन कैपिटल टी, और प्लस नंबर का कोई बीमा नहीं होता इसलिए नंबर को हटा देते हैं। ए का हमारा होता है एल टी का पावर माइनस टू, और ये टी है हम टी स्क्वायर कर लेते हैं, टी स्क्वायर कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि जो कटने वाला होगा ये टी इनवर्स है, ये टी ए कट जाएगा, ये टी का पावर माइनस टू टी कट जाएगा। बाबू ये बचा एल और प्लस क्या बचा एल। तो बाबू एल एल अगर हम जोड़ते हैं तो टू एल आ जाता है ना, या फिर हम एल ही लिख लेते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि एल एच एस जो है वो आर एच एस के इक्वल हो गया। क्या हो गया, आर एच एस के इक्वल हो गया। मतलब यह समीकरण ये सही है, ये हम कह सकते हैं। ये आपके सामने उम्मीद करते हैं कि आप लोग इस तरह से ये आप करके बताइएगा, V is equal to U T और यू प्लस ए टी, ये आप लोग इसको जांच करके जरूर कमेंट में जवाब दीजिएगा। U plus A T, इसको आप लोग बना करके कमेंट करिएगा। और दूसरा question V square minus U square is equal to two A S, जरूर कमेंट करिएगा कि आप लोग का बनाया हुआ समीकरण सही है कि नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बाबू, दो सदिश के योग के लिए समानांतर चतुर्भुज नियम का वर्णन करें एवं परिणामी सदिश के लिए व्यंजक प्राप्त करिए। ये एक long question है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा थ्योरी में इसका प्रयोग करते हैं, तो कुछ करना नहीं है, ध्यान से समझिएगा। दो हम वेक्टर ले लेते हैं, ए वेक्टर और दूसरा वेक्टर ले लेते हैं बी वेक्टर, और दोनों को ज्वाइन कर लेते हैं। ये बाबू ज्वाइन कर लेते हैं तो ये मिल जाता है आर वेक्टर। क्या मिल जाता है? आर वेक्टर, इनका परिणामी सदिश। देखिए जब भी दो वेक्टर को जोड़ते हैं तो पहले का हेड दूसरे के टेल से जोड़ देते हैं। इस पर एक परपेंडिकुलर हम ड्रॉ करते हैं और इसके बढ़ाए हुए भाग पर ये एंगल हमारा थीटा बनता है और इसके बढ़ाए हुए भाग पर एक परपेंडिकुलर डाल देते हैं। देखिए हमको समानांतर चतुर्भुज का नियम बनाना है तो हम लोग क्या करते हैं कि बी वेक्टर के पैरेलल ये हम ड्रॉ कर लेते हैं इस तरह से, ये भी बी वेक्टर हो जाएगा, ए वेक्टर के पैरेलल जो होता है ये ड्रॉ कर लेते हैं तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ए वेक्टर। तो आप देख सकते हैं कि ये पैरेललोग्राम बन गया है, समानांतर चतुर्भुज बन गया, ठीक है। और इस पर हम इसका नामकरण दे देते हैं, ये नाम दे देते हैं बाबू, पी दे देते हैं, ये क्यू दे देते हैं, ये आर दे देते हैं, एस दे देते हैं, ये टी दे देते हैं ना। और ये क्यू आर एस जो है ये परपेंडिकुलर लंब डाल दिए ये पी क्यू के बढ़े हुए भाग पर। तो इन ट्रायंगल हम बात करते हैं, इन ट्रायंगल ध्यान से समझिएगा, R Q S, R Q S ना, in triangle R Q S की बात करते हैं बाबू। अगर साइन थीटा अगर हमको निकालना होगा, थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर और ये परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, तो ये हम लिख सकते हैं आर एस बाई क्या लिख सकते हैं बाबू, R Q, R S by R Q लिख सकते हैं। अगर हमें आर एस निकालना होगा, आर एस, तो बाबू हम आर क्यू, आर क्यू हमारा बी वेक्टर है तो बी साइन थीटा कर लेते हैं। ध्यान से देखिएगा, बढ़िया समझ में आ जाएगा। इन ट्रायंगल हम आर क्यू एस की बात करते हैं, आर क्यू एस में अगर हम कॉस थीटा निकाल लेंगे, क्या निकालेंगे, कॉस थीटा निकालेंगे, तो बेस बाई हाइपोटेनस होता है। तो बेस हमारा क्या है बाबू, क्यू एस है, और हाइपोटेनस हमारा क्या है, इसके लिए ये बी है ना, यानी कि क्यू आर है या आर क्यू करेंगे। सो हम क्यू एस बराबर लिख सकते हैं बाबू क्या, ये बी कॉस थीटा। तो ये हम निकाल दिए आर एस का वैल्यू और क्यू एस का, इसका यूज पड़ेगा आगे, देखिएगा ध्यान से।
बाबू हमें रिजल्टेंट निकालना, आर वेक्टर का मान निकालना है ना। आर वेक्टर का हम थ्योरी बता रहे हैं, आर इज इक्वल टू, या फिर इसको आप ऐसे कर सकते हैं, आ, in right, in right angle triangle हम लिखेंगे पी एस आर में या आर एस पी में, R S P, R S P, ये ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल है। तो बाबू इसमें हम लिखेंगे अगर आर इज इक्वल की बात करते हैं, या फिर हम इसको ऐसे कर सकते हैं P R, P R is equal बात करते हैं तो परपेंडिकुलर इज इक्वल टू होता है। ये हम कर सकते हैं base square plus perpendicular square. ये हाइपोटेनस अगर हमको निकालना होगा, ये पी आर हाइपोटेनस निकालना होगा तो बेस स्क्वायर प्लस ये हमारा परपेंडिकुलर स्क्वायर। तो हम लिख सकते हैं बाबू पी एस का होल स्क्वायर और प्लस क्या कर सकते हैं, ये आर एस का होल स्क्वायर कर लेते हैं ना। ये परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस स्क्वायर कर लीजिए या base square plus perpendicular square कर लीजिए। ये P R is equal to P S के जगह पर बाबू, इस पी एस के जगह पर हम P Q plus Q S लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, P Q plus Q S का होल स्क्वायर लिख सकते हैं और प्लस ये आर एस का होल स्क्वायर लिख सकते हैं ना। देखिए पी आर, पी आर के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं बाबू, आर लिख सकते हैं। ध्यान से समझिए, आर अंडर रूट, अब सबका वैल्यू रख सकते हैं। पी क्यू जो है, पी क्यू हमारा बाबू ए है, ए कर लेते हैं, प्लस क्यू एस जो है, Q S B cos theta है, हम बी कॉस थीटा कर लेते हैं, बी कॉस थीटा का होल स्क्वायर कर लेते हैं, और प्लस आर एस है, आर एस ये हमारा देख सकते हैं, आर एस, आर एस यहाँ पे दिया है, बी साइन थीटा का, बी साइन थीटा का होल स्क्वायर कर लेते हैं। आर इज इक्वल टू बाबू हम लिख सकते हैं ए स्क्वायर, चूंकि ए प्लस बी का होल स्क्वायर है तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर पे तोड़ देते हैं, ए स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा B square cos square theta plus ये हमारा हो जाएगा बाबू two A B cos theta. ये हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर पे तोड़ेंगे तो A square plus B square cos square theta plus क्या होगा two A B cos theta plus ये हमारा हो जाएगा B square sine square theta. ये किसका हो गया, ये हम लिख दिए R is equal to under root, देखिए A B square cos square theta, इसको हम एक साथ ले लेते हैं, ए स्क्वायर प्लस, दोनों में अगर बी कॉमन है तो बी हम बी स्क्वायर निकाल लेते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा, ये प्लस हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा और प्लस ये हो जाएगा two A B cos theta. ये आप ध्यान से देख लीजिए, ये जेम सेम उतार दिए। आप लोग पढ़े होंगे cos square theta plus sine square theta is equal to Babu one होता है, तो ये हमारा वन हो जाएगा। So r is equal to क्या हो जाएगा, अंडर रूट ये हो जाएगा A square plus B square plus two A B cos theta. तो ये हमारा जो समीकरण हो गया उस समानांतर चतुर्भुज का समीकरण हो गया, इसका परिणामी हो गया और ये सदिश के लिए व्यंजक हमारा हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चन जो है समानांतर चतुर्भुज का सदिश का नियम आपको बढ़िया से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए दो सदिशों का सदिश गुणनफल से आप क्या समझते हैं, उदाहरण के साथ समझाइए। तो देखिए जब दो सदिश को गुणा करते हैं, जब दो सदिश को सदिश को गुणा किया जाता है, गुणा किया जाता है तब एक सदिश राशि भी प्राप्त होता है। जब दो सदिश राशि को गुणा किया जाता है तब एक सदिश राशि भी प्राप्त किया जाता है, प्राप्त किया जाता है, किया जाता है तथा एक अदिश राशि भी प्राप्त किया जाता है। ध्यान से समझ लीजिए, जब दो सदिश को गुणा करते हैं तो एक सदिश राशि भी हमें प्राप्त होता है और एक अदिश राशि भी प्राप्त होता है। इसके आधार पर हम सदिश को दो भागों में बांट देते हैं, यानी कि दो सदिशों को, दो सदिशों के गुणनफल को दो भागों में, दो भागों में बांटा गया है।
जब हम दो सदिश को गुणा करते हैं तो एक सदिश राशि भी प्राप्त होता है और एक अदिश राशि भी प्राप्त होता है। तो इसके आधार पर हम सदिश के गुणनफल को कितने भाग में बांट दिए हैं, तो दो भाग में बांट दिए हैं। पहला जो होता है बाबू, हम कह सकते हैं सदिशों का, सदिशों का सदिश गुणनफल, सदिशों का सदिश गुणनफल, सदिशों का क्या होता है, सदिश गुणनफल होता है पहला, और दूसरा जो होता है सदिशों का अदिश गुणनफल। तो हम पहला बात करते हैं सदिशों का सदिश गुणनफल में क्या होता है, जब दो सदिश को गुणा करने पर, गुणा करने पर एक तीसरी सदिश राशि प्राप्त होती है, होती है, तब इस गुणनफल को, इस गुणनफल को, गुणनफल को सदिश गुणनफल, सदिश गुणनफल अथवा क्रॉस गुणनफल के नाम से जानते हैं, जानते हैं। याद रखिएगा, जब दो सदिशों को गुणा करने पर एक तीसरी सदिश राशि प्राप्त होती है तो उसे दो सदिशों का सदिश गुणनफल कहते हैं या उसे हम क्रॉस गुणनफल कहते हैं। जैसे हम बात करते हैं ए वेक्टर और क्रॉस बी वेक्टर बराबर ए बी, ये साइन थीटा होता है। देखिए, जब दो सदिश को गुणा किए हैं तो एक तीसरी सदिश राशि प्राप्त हुआ है, हम इसको ए बी साइन थीटा कहते हैं। हम एग्जाम्पल के रूप में ऐसे भी कह सकते हैं बाबू, ध्यान से समझिएगा, एल वेक्टर बराबर होता है, एल वेक्टर बराबर हम एफ वेक्टर आर वेक्टर और क्रॉस एफ वेक्टर कर लेते हैं। R vector cross F vector, R vector जो है वो विस्थापन और एफ वेक्टर जो होता है वो हमारा बल है। तो विस्थापन भी एक सदिश राशि है और बल भी एक सदिश राशि है, और इनका गुणनफल जो होता है ये एंगुलर, ये हम कह सकते हैं एंगुलर वैलो, ये एंगुलर मोमेंटम है। Angular momentum is equal to R vector cross F vector, या इसको आर एफ साइन थीटा के भी नाम से जानते हैं, आर एफ साइन थीटा। तो जब दो सदिशों को गुणा करने पर एक तीसरी सदिश राशि प्राप्त होती है तो इसे हम दो सदिशों का सदिश गुणनफल कहते हैं, या इसे हम क्रॉस वेक्टर के भी नाम से जानते हैं। और दूसरा जो होता है बाबू, दूसरा हम बात करते हैं, दूसरा जो होता है वो होता है दो सदिशों का अदिश गुणनफल। दो सदिशों का अदिश गुणनफल मीन्स हम कहेंगे जब दो सदिशों को, जब दो सदिशों को गुणा करने पर एक अदिश राशि प्राप्त होती है, एक अदिश राशि प्राप्त होती है, तब सदिशों का, सदिशों का गुणनफल अदिश गुणनफल कहलाता है, अदिश गुणनफल कहलाता है, अदिश गुणनफल कहलाता है। इसे हम बाबू इसे बिंदु गुणनफल के भी नाम से जानते हैं, इसे बिंदु गुणनफल के नाम से भी जानते हैं, नाम से भी जानते हैं। जैसे हम बात करें A vector dot B vector बराबर ए बी कॉस थीटा, या फिर एग्जाम्पल की बात करें और तो बाबू जो कार्य होता है वो बल गुणे विस्थापन होता है। क्या होता है? बल गुणे विस्थापन, यानी कि A vector dot S vector बराबर हमारा डब्लू होता है। तो यहाँ बल भी एक सदिश राशि है, विस्थापन भी एक सदिश राशि है। जब दो सदिशों को गुणा किए तो एक कार्य मिला है, कार्य जो होता है एक अदिश राशि है। इसको कार्य बराबर एफ एस हम कॉस थीटा भी लिख सकते हैं। तो देखिए इसे हम बिंदु से रिप्रेजेंट करते हैं, इसलिए इसे हम दो सदिशों का अदिश गुणनफल कहते हैं, और जो दो सदिशों का सदिश गुणनफल होता है वो क्रॉस से डिनोट करते हैं। ये दोनों में अंतर है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये क्वेश्चन ए वेक्टर का वैल्यू दिया है और बी वेक्टर का वैल्यू दिया है, करा A vector cross B vector का मान हमको निकालना है। तो देखिए इस तरह का numerical बनाना बहुत आसान होता है। करते क्या है सोल्यूशन में, सबसे पहले गिवन लिख लेते हैं और जो चीज़ दिया है लिख लेते हैं बाबू। ए वेक्टर बराबर टू आई कैप दिया है, प्लस थ्री जे कैप दिया है, प्लस फोर के कैप दिया हुआ है, और बी वेक्टर बराबर दिया है seven i cap plus eight J cap और माइनस सिक्स के कैप दिया हुआ है। हमें निकालना है क्या, ए वेक्टर और क्रॉस बी वेक्टर निकालना है।
A vector cross B vector निकालना है। तो कुछ ज़्यादा दिमाग मत लगाइए, ए वेक्टर और क्रॉस बी वेक्टर इस तरह से लिख लीजिए और बाबू यहाँ पे मॉड का साइन लगा दीजिए, आई कैप कर लीजिए, जे कैप कर लीजिए और के कैप कर लीजिए। और जो वैल्यू दिया है उसको पहला वाला लिखेंगे, टू थ्री फोर दिया है, टू थ्री फोर कर लेते हैं। और फिर दूसरा वाला क्या दिया है बाबू, ये दिया है सेवन एट और ये माइनस सिक्स दिया हुआ है। हम लोग को निकालना है कैलकुलेशन। तो बाबू पहले हम आई कैप वाले को निकालते हैं, ब्रैकेट बंद कर देते हैं, इसको बंद करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं। तीन छक्का माइनस अठारह हो जाएगा, इसको हम कर लेते हैं, ये, ये सिक्स थ्री जा माइनस एटीन मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फिर माइनस कर लेते हैं, एट फोर जा थर्टी टू, ये, और प्लस कर लेते हैं जे कैप, ये वाले को बंद करते हैं, फोर से मल्टीप्लाई करते हैं, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, माइनस कर लेते हैं, ये सिक्स टू जा minus twelve, minus minus plus twelve हो जाएगा। अब प्लस बाबू के कैप कर लेते हैं, ये वाला बंद करते हैं तो ये हमारा आ जाएगा आठ दूना सोलह, एट टू जा सिक्सटीन और माइनस ये हो जाएगा सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ये ट्वेंटी वन हो जाएगा। इस तरह से मल्टीप्लाई कर लेते हैं और कैलकुलेट करते हैं। देखिए बत्तीस और अठारह पचास, ये माइनस माइनस हो जाएगा पचास, ये हो जाएगा आई कैप। और यहाँ पे देखिए अट्ठाईस और बारह चालीस, ये प्लस क्या हो जाएगा चालीस, ये हो जाएगा जे कैप। और ये हो जाएगा सोलह में से इक्कीस घटा देते हैं तो हम माइनस पाँच के कैप कर लेते हैं। ये हमारा आंसर हो गया। याद रखिएगा A vector cross B vector का ये हमारा आंसर हो गया। उम्मीद करते हैं कि numerical बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा। ट्रिक है, एक बार क्या करते हैं, आई को बंद करके क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो आई वाला निकल जाता है। एक बार जे को निकालने के लिए इसको बंद करके क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो जे वाला निकलेगा, और एक बार के को निकालने के लिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो के वाला निकालते हैं। बीच में माइनस जरूर करते हैं, अगर माइनस क्वेश्चन में तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हम लोग पढ़ लिए। उम्मीद करते हैं कि ये आपको बढ़िया से समझ में आ गया होगा। ये आपके फर्स्ट टर्म का एग्जाम का क्वेश्चन था जो आपके एग्जाम अभी हुआ है फिलहाल, उसी का ये सारा long question था। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर हम लोग इसी तरह से नए नए क्वेश्चन और थ्योरी के साथ मिलते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।